क्या आप भी समोसे और कचौड़ी के शौकीन हैं? तो ये रेसिपी है आपके लिए। हाय दोस्तों, मैं कुसुम, स्वागत है आपका Kusum Rasoi में। बिल्कुल समोसे जैसा क्रंची और कचौड़ी जैसा टेस्टी बनने वाला है ये नाश्ता, मगर इसे ना भरने का टेंशन है ना फटने का झंझट। इसे बनाने के लिए हम लेंगे मैदा। मैदा में डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, इसी के साथ आधा छोटा चम्मच मैं डाल रही हूँ अजवाइन, और डालेंगे हम चार बड़ा चम्मच घी। तो अगर अगर घी से मोयन डालेंगे ना तो ये थोड़ा ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा। आप रेगुलर रिफाइन ऑयल भी डाल सकते हैं, मगर घी ज़्यादा अच्छा टेस्ट और टेक्सचर देगा। तो घी डालने के बाद अच्छी तरह से हमें इसे मिक्स करना है और मसलना है ताकि अच्छा सा इसमें मोयन हो जाए। तो आपको पता ही होगा कि इसे कब तक मसलना है, जब तक ये ब्रेड क्रम्स की तरह ना हो जाए। अगर मोयन कम लगे तो इसमें थोड़ा और घी आप मिला सकते हैं। तो देखिए ये हमारा ब्रेड क्रम्स की तरह मिक्सचर जो है तैयार हो गया है। अब इसका हमें सख्त डो लगाना है, तो थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसे गूंदें। तो बस आटे को हमें बाइंड करना है, ज़्यादा गूंद करके स्मूथ नहीं करना है, क्योंकि इसे हमें खास्ता बनाना है। तो देखिए आटा को मैंने कितना टाइट लगाया है। थोड़ी देर जब इसे हम रेस्ट करने छोड़ेंगे ना तो ये थोड़ा सॉफ्ट होगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो देखिए कितना सख्त है ये। अब इसे गीले कपड़े से कवर करके हम रख देंगे साइड में और तैयार करेंगे Stuffing. तो मैंने यहाँ तीन मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, इसे उबाल लिया था, थोड़ा टाइट रखा था, तो ज़्यादा गलाना नहीं है आलू को। और अब इसे हम ग्रेट कर लेंगे ताकि इसमें कोई भी गुठलियाँ ना रहें। तो आलू हमारा ग्रेट हो गया है। अब इसे भी रख देंगे हम साइड में और तैयार करेंगे मसाला। तो यहाँ मैंने लिया मिक्सी जार। मिक्सी जार में डालेंगे एक बड़ा चम्मच जीरा, एक इंच अदरक छोटे पीस में कट करके डाला है, और हरी मिर्च तीन चार डाल रही हूँ। आपको जितना तीखा बनाना हो उस हिसाब से आप हरी मिर्च को डालें। अब इसका हमें फाइन पेस्ट तैयार कर लेना है। देखिए इस तरह से। अब पैन को हम गर्म करेंगे। पैन में डालेंगे थोड़ा सा ऑयल। तो मैंने यहाँ सरसों तेल लिया है। सरसों तेल जब गर्म हो जाए तो इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरा, एक छोटू सा तेजपत्ता डाला है। जीरा जब अच्छी तरह से चिटक जाए तो हम इसमें डालेंगे ग्राइंड किए हुए मसालों को। थोड़ा पानी ज़्यादा है इसलिए ज़्यादा ही उचट रहा है ये। थोड़ा सा इसे हमें भून लेना है। अब इसमें डालेंगे कुछ सूखे मसाले। तो गैस के फ्लेम को धीमा करके एक चौथाई चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर और थोड़ी सी कलर के लिए मैंने लाल मिर्च पाउडर डाला है। तो लाल मिर्च यहाँ टोटली ऑप्शन है, आप चाहें तो सिर्फ हरी मिर्च से भी इसे बना सकते हैं। तो मसाला हमारा भुन चुका है। अब इसमें डालेंगे थोड़े से हम हरे मटर। तो आप चाहें तो भुनी हुई मूंगफली भी डाल सकते हैं। और अब इसमें डालेंगे हम ग्रेट किए हुए आलू को। इसी के साथ बचे हुए मसाले डाल देते हैं। तो एक चौथाई चम्मच डाला मैंने गरम मसाला और एक चम्मच भरकर चाट मसाला डाला है। और इन सबको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
और आलू को हमें अच्छी तरह से थोड़ा भून लेना है ताकि आलू का कच्चापन जो है वो निकल जाए और एक अच्छा सा टेस्ट आए। तो देखिए आलू हमारा फ्राई हो चुका है तो लास्ट टचअप देंगे धनिया पत्ती के साथ और इसे मिक्स कर लें। अब हमारा ये Stuffing तैयार है। अब इसे रख देंगे बॉल में ताकि थोड़ा ठंडा हो जाए। थोड़ा फैला देती हूँ। तो अब देखते हैं इसका बनाना हमें क्या है। तो डो को थोड़ा हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसकी छोटी छोटी लोइयाँ तोड़ लेंगे। तो इससे मैंने टोटल आठ लोई तोड़ी है और कोशिश करना है हमें ये कि सारी लोई जो हो वो सेम साइज़ की हो। अब इससे हमें पूड़ी बेलना है तो मोटी मोटी पूड़ी बेलनी है और सारी पूड़ियाँ कोशिश करनी है कि सेम साइज़ की हो। पूड़ी अगर कोई थोड़ी बड़ी छोटी होगी ना तो उसे बाद में हम एडजस्ट कर लेंगे। तो पहले सारी पूड़ी बेल लेंगे हम। अब एक पूड़ी लेंगे और इसके ऊपर डालेंगे थोड़ा सा घी। तो हमें घी लेना है हाँ और घी के ऊपर थोड़ा सा डालेंगे मैदा और इसे चारों साइड अच्छी तरह से फैला देंगे। घी मैदे को मिला करके तब अच्छी तरह से फैलाएँ। अब इसके ऊपर एक पूड़ी डालेंगे। इसके ऊपर भी हम डालेंगे थोड़ा सा घी और घी पे डालेंगे थोड़ा सा मैदा और इसे बराबर से फैला देंगे। इसी तरह से करते हुए मैंने चार पूड़ियों को लगाया है। आप चाहें तो दो लेयर की बना सकते हैं, तीन लेयर की बना सकते हैं या फिर ज़्यादा से ज़्यादा पाँच लेयर की बनाएँ। ज़्यादा मोटी ना, बहुत ज़्यादा ही मोटी हो जाएगी। अब इस तरह से हाथ से फैला करके इसे बराबर कर लेना है। चारों साइड से लगे कि सारी पूड़ियाँ बराबर हो गई हैं, तब इसे अब हम बेलेंगे। तो हमें इसे फैलाते हुए बड़ा सा बेल लेना है। तो रोटी जो बेलते हैं ना, उसे थोड़ा मोटा रखना है इसे हमें, इस तरह से। और इसके ऊपर हम तैयार की Stuffing को डालेंगे और इसे बराबर से चारों साइड फैला लें। तो बराबर से फैलाना है, कहीं कम कहीं ज़्यादा नहीं रखना है। तो इस तरह से बराबर कर लें चारों साइड। अब बारी है कट करने की। तो जैसे पिज़्ज़ा के पीस कट करते हैं ना, उसी तरह से इसके हमें पीस कट करने हैं। तो पहले दो भाग में करें, फिर चार भाग में करें, फिर इस तरह से बीच से कट करके इसके टोटल हम आठ भाग करेंगे। अब इसे रोल करना है हमें तो किनारों को इस तरह से पकड़ते हुए दबा करके इसे रोल करें। तो पतले वाले सिरे को लास्ट में रखना है, चौड़े वाले सिरे से हमें स्टार्ट करना है इस तरह से। देखिए, हल्का सा प्रेस कर दें। इसी तरह से सारे रोल को हम पहले तैयार कर लेंगे। और अब बारी इसे फ्राई करने की तो अभी इसे फाइनल टच देना बाकी है। हाँ पहले हम रख देंगे तेल को गर्म होने के लिए, गैस के फ्लेम को लो टू मीडियम कर दें। तेल जब तक गर्म हो रहा है, हम एक बॉल में लेंगे एक चम्मच मैदा और एक चम्मच कॉर्न स्टार्च। इसे थोड़ा सा पानी डालकर पहले घोलेंगे।
मिक्स हो जाने के बाद थोड़ा और पानी डालकर इसका बैटर पतला करेंगे। अगर एक ही बार ज़्यादा पानी डाल देंगे तो इसमें गुठलियाँ बन जाएँगी, इसलिए थोड़ा थोड़ा पानी डालकर घोलें। इसमें नमक डाल दें स्वाद अनुसार और अच्छी तरह से मिक्स कर लें। तो बैटर को ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है और एकदम पतला भी नहीं करना है। बैटर की कंसिस्टेंसी देखिए ऐसी होनी चाहिए। अब इसमें डालेंगे हम एक रोल को और अच्छी तरह से इसे चारों साइड से कोट कर देंगे। तो हमारा ऑयल गर्म है, गैस के फ्लेम को मैंने लो टू मीडियम रखा है और थोड़ी देर सिकने के बाद इसे चलाना है। आप चाहें तो इसे एयर फ्रायर में भी बेक कर सकते हैं या फिर ओवन में भी बेक कर सकते हैं। तो देखिए ये हमारा क्रिस्पी क्रिस्पी snacks तैयार है। आप इसे क्या नाम देना चाहेंगे कमेंट्स बॉक्स में लिखना ना भूलें और रेसिपी कैसी लगी ये भी ज़रूर बताएं। रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर करना भी ना भूलें। इंजॉय करें।